नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। यहाँ पर आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश में जो जीत हासिल की है कांग्रेस पार्टी ने, उसका पूरा श्रेय कहीं ना कहीं यहाँ पर sachin pilot को जाता हुआ नजर आया, क्योंकि कहा जा रहा है कि sachin pilot को स्टार प्रचारक बनाया गया था और इस वजह से जिस तरीके से उन्होंने यहाँ पर हुंकारे भरी विपक्ष पर निशाना साधा, जनसभा की रैलियां की, वो कहीं ना कहीं सही साबित होती नजर आई और उस वजह से जनता यहाँ पर sachin pilot से खुश हुई और यहाँ पर वोट डाले जाकर। लेकिन वहीं पर अगर प्रतिभा सिंह की बात की जाए तो उनका ये कहना है कि वीरभद्र सिंह के नाम पर यहाँ पर चुनाव लड़ा गया था, उनके नाम पर वोट मांगे जा रहे थे और इसलिए यहाँ पर मुझे आगे करना चाहिए, मुझे सीएम बनाना चाहिए। लेकिन इस बीच जो बड़ी जानकारी सामने आई है वो ये है कि sachin pilot का पूरी तरीके से साथ देती नजर आ रही है priyanka gandhi. अब कहीं ना कहीं ये कयास लगाए जा रहे हैं कि अब वो दिन है, अब वो समय आ चुका है जब यहाँ पर sachin pilot को सीएम पद की बड़ी जिम्मेदारी दे दी जाएगी, उन्हें ये पद दे दिया जाएगा। क्योंकि अगर ashok gehlot की बात की जाए तो उन्हें स्टार प्रचारक गुजरात में बनाया गया था और गुजरात में देखा कि कितनी भारी तरीके से कितने कम वोटों से यहाँ पर कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी नजर आई थी। जो पार्टी 2017 में 77 सीटों पे थी वो इस बार 25 सीटों पे ही सिमटती नजर आई और इसका कारण कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी को बताया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर विपक्ष का कहना है और यहाँ पर स, स, जो sachin pilot है उनके समर्थकों का कहना है कि गहलोत इस बार कुछ खास नहीं कर पाए, उनकी जादूगिरी नहीं चली, जिस वजह से कांग्रेस पार्टी को हार का सामना करना पड़ा। लेकिन अब देखा जाए यहाँ पर राहुल गांधी हो गए, priyanka gandhi हो गई, खुद सोनिया गांधी हो गई, लगातार यहाँ पर sachin pilot की तारीफों के पुल बांधते नजर आ रहे हैं। लगातार कहा जा रहा है कि इनके जितना इंतजार कोई नहीं कर सकता जितना इंतजार इन्होंने किया है। लगातार यहाँ पर उनकी तारीफ की जा रही है और बार-बार राहुल गांधी की तरफ से अपनी भारत जोड़ो यात्रा में दिखाई दे रहे हैं sachin pilot. कंधे पे हार हाथ रखते हुए यहाँ पर, अ, दिखाई दे रही है वो तस्वीरें जो राहुल गांधी और sachin pilot की है। लेकिन अगर देखा जाए इन सारी चीजों को, इन सारे मुद्दों को, इन सारे मामलों को, तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि शायद वो दिन बहुत ही नजदीक है और सिर्फ और सिर्फ priyanka gandhi की वजह से कि जब sachin pilot को यहाँ पर एक बड़ा कद और बड़ा पद जरूर मिलता नजर आएगा। तो आपको क्या लगता है कि क्या पार्टी के बाहर का रास्ता देखना पड़ेगा ashok gehlot को या फिर नहीं? अपनी राय जरूर दें और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।